चुप चुप रहिए आप, आप अपनी आवाज धीमी करके बात कीजिए। कुछ ऐसे ही Supreme Court के अंदर डीवाई चंद्रचूड़ एक वकील को फटकार लगाते हुए बोलते हैं। नमस्कार दोस्तों, ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। आमतौर पर एक कोर्ट में सुनवाई के दौरान दो पक्षों के वकीलों के बीच में तीखी बहस होती रहती है और उसका बचाव कोर्ट में मौजूद judge को करना पड़ता है। कुछ वैसा ही मामला Supreme Court में एक मामले की सुनवाई के दौरान हुआ, लेकिन इस बार बहस दो वकीलों के बीच नहीं बल्कि एक वकील और एक judge के बीच में हो गई। एक वकील और चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ के बीच तीखी नोकझोंक हो गई। हालाँकि वकील के लहजे को लेकर CJI ने पहले फटकार लगाई और फिर अदालत को डराने धमकाने की कोशिशों के खिलाफ उसे चेतावनी भी दे डाली। हिंदुस्तान की एक रिपोर्ट के मुताबिक सुनवाई के दौरान चंद्रचूड़ वकील के बहस से परेशान हो गए और फिर उन्होंने उसे डांटते हुए कहा कि एक सेकेंड, आप अपनी आवाज जरा धीमी करें, आप भारत के सर्वोच्च न्यायालय की पहली अदालत के समक्ष बहस कर रहे हैं, अपनी आवाज कम रखें अन्यथा मैं आपको अदालत से बाहर करवा दूंगा। दोस्तों, इस चेतावनी के बाद उन्होंने वकील से पूछा कि आप आम तौर पर कहाँ पेश होते हैं, क्या आप हर बार न्यायाधीशों पर इसी तरह से चिल्लाते हैं? हालाँकि चीफ जस्टिस ने कोर्ट रूम में मर्यादा बनाए रखने के महत्व पर भी जोर देते हुए कहा कि कृपया पहले अपनी आवाज धीमी रखें। अगर आपको लगता है कि आप अपनी आवाज उठाकर हमें डरा सकते हैं, आवाज ऊंची करके हमें चुप करा सकते हैं, तो आप गलत हैं। ऐसा 23 वर्षों में कभी नहीं हुआ और मेरे करियर के आखिरी साल में ना ऐसा होगा। हालाँकि जब CJI ने वकील को फटकार लगाई तो उसने तुरंत ही माफी मांग ली और थोड़ा विनम्र तरीके से अपनी बात को आगे बढ़ाया। दोस्तों, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब जस्टिस चंद्रचूड़ ने कोर्ट रूम की मर्यादा बनाए रखने के लिए कुछ कहा हो। एक बार तो उन्होंने मोबाइल का इस्तेमाल करने पर एक वकील को फटकार लगा दी थी। वहीं इससे पहले पिछले साल मार्च में भी जस्टिस चंद्रचूड़ कथित तौर पर एक वरिष्ठ वकील विकास सिंह पर तेजी से चिल्लाए थे, जो कोर्ट रूम के वकीलों के लिए भूमि से अधिक एक मामले को आगे बढ़ाने का आग्रह कर रहे थे। तब चीफ जस्टिस गुस्सा होकर बोले थे कि चुप रहो, अभी इस अदालत को छोड़ दो, आप हमें डरा नहीं सकते। दोस्तों, ये साल चीफ जस्टिस का Supreme Court में judge के तौर पर आखिरी साल होने वाला है और उनके पूरे करियर में अपने गुस्से के साथ में उन्होंने कोर्ट को हमेशा कंट्रोल में रखा है। वहीं उनके आखिरी कार्यकाल खत्म होने के बाद जब नए judge की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था को लेकर भी सवाल उठने लगे तो उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि कहना कि कॉलेजियम सिस्टम में क्लियरेंस की कमी है ये उचित नहीं होगा। हमने ये सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाए हैं कि अधिक क्लियरेंस बनी रहे।
डिसीजन लेने की प्रक्रिया में निष्पक्षता की भावना बनी रहनी चाहिए। जब हम Supreme Court में नियुक्ति के लिए न्यायाधीशों के नामों पर विचार करते हैं तो हम उच्च न्यायालय के मौजूदा न्यायाधीशों के करियर पर भी विचार करते हैं। इसीलिए कॉलेजियम के भीतर होने वाली चर्चा को कई विभिन्न कारणों से सार्वजनिक नहीं किया जा सकता है। हमारी कई चर्चाएं उन न्यायाधीशों की निजता पर होती है जो Supreme Court में नियुक्ति के लिए विचाराधीन है। वे चर्चाएं यदि स्वतंत्र और खुले माहौल में होती हैं तो वे वीडियो रिकॉर्डिंग या डॉक्यूमेंट का विषय नहीं हो सकती। ये वो सिस्टम नहीं है जिसे भारतीय संविधान ने अंगीकार किया है। दोस्तों, आपको बता दें कि कॉलेजियम में high court और Supreme Court में जजों की नियुक्ति की जाती है, जिसे Supreme Court ने तय किया है। इसके तहत Supreme Court में जजों की नियुक्ति के साथ ही high court के चीफ जस्टिस और जजों की नियुक्ति और ट्रांसफर पर Supreme Court के चीफ जस्टिस और चार और सबसे सीनियर जजों का ग्रुप फैसला करता है। खैर, अब देखना होगा कि चंद्रचूड़ के बाद CJI का पद कौन संभालेगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। जय हिंद, जय भारत।